बहुत दिन इंतजार के बाद फाइनली आज Redmi ने इंडिया पर लॉन्च कर दिया है उसका Note 11 सीरीज का नया स्मार्टफोन, जिसका नाम रखा है Redmi Note 11 Pro। और ये जो स्मार्टफोन होने वाला है एक 4G smartphone, smartphone के अंदर बढ़िया स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। जैसे जो स्मार्टफोन आता है सुपर एमोलेड Display के साथ, उसी के साथ इनबॉक्स आता है 67 वाट का चार्जर के साथ। Six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट का जो प्राइस रखा है एटीन थाउजेंड रुपीज़, और एटीन थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से देखा जाए स्मार्टफोन जो स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है बढ़िया रहने वाला है। लेकिन स्मार्टफोन जो स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर पोको की तरफ से आता है। Poco M four pro four G smartphone लगभग सेम स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है, सेम प्रोसेसर रहने वाला है, सेम Display रहने वाला है। तो इसलिए बहुत सारा दोस्त कंफ्यूज है ये दोनों स्मार्टफोन लेकर, क्या अब भी मुझे Poco M four pro four G smartphone को परचेस करना चाहिए ना Redmi Note 11 Pro को परचेस करना चाहिए। तो ये दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट होने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए, इस सबको जानने के लिए वीडियो अब लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजॉय, आप देख रहे हैं Mr Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। पहला शुरू बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन से। हाँ, यहाँ पर देखा जाए देखने में खूबसूरत जो स्मार्टफोन रहने वाला है Redmi Note 11 Pro, क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर कलर ग्रेडियंट देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ स्मार्टफोन के पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup, LED flash और यहाँ पर साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर रहने वाला है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंच होल Display के साथ, Display का बेजल और नीचे जो चेन आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर Poco M4 Pro आता है दो कलर में, यहाँ पर कलर का चॉइस आपको ज़्यादा नहीं मिलेगा। ऐसे भी जो स्मार्टफोन आता है पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ, स्मार्टफोन के पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup, LED flash और पोको का branding, side mount fingerprint sensor के साथ आता है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंच होल Display के साथ, Display का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर छोटा देखने को मिल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर डिजाइन में देखा जाए यहाँ पर सबसे अच्छा जो डिजाइन प्रोवाइड करने वाला स्मार्टफोन रहने वाला है Redmi Note 11 Pro। इसके बाद बात किया जाए ये दोनों स्मार्टफोन की Display के बारे में। Display की तरफ देखा जाए यहाँ पर विनर जो रहने वाला है Redmi Note 11 Pro, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है 6.67 inch full HD plus super AMOLED display के साथ, और यहाँ पर रहने वाला है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, वाइडवाइन L1 का सपोर्ट रहने वाला है और यहाँ पर अप टू 1200 निट्स का पीक ब्राइटनेस रहने वाला है। और यहाँ पर Poco M4 Pro ये जो स्मार्टफोन आता है 6.43 inch full HD plus super AMOLED display के साथ, और यहाँ पर रहने वाला है 90 हर्ट्ज का refresh rate, 1000 nits peak brightness के साथ आता है और वाइडवाइन L1 का सपोर्ट भी रहने वाला है। तो यहाँ पर देखा जाए दोनों स्मार्टफोन के Display में साइज के हिसाब से और रिफ्रेश रेट, पीक ब्राइटनेस में थोड़ा सा डिफरेंस रहने वाला है, इतना कुछ ज़्यादा नहीं है। चलिए इसके बाद मैं बात करना चाहूँगा ये दोनों स्मार्टफोन की प्रोसेसर के बारे में। दोनों स्मार्टफोन 4G smartphone होने वाला है और दोनों स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक की तरफ से जी नाइन्टी सिक्स चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है टू पॉइंट जीरो फाइव गीगाहर्ट्ज़ में, और ये जो चिपसेट बना हुआ है ट्वेल्व नैनोमीटर पर। अब दोनों स्मार्टफोन के अंदर बहुत ही आसानी से BGMI game free fire को खेल पाओगे, लैग, हैंग या ओवर हीटिंग का इशू वगैरह नहीं देखने को मिलेगा। चलिए इसके बाद मैं बात करना चाहूँगा ये दोनों स्मार्टफोन की कैमरे के बारे में। देखो यार, अगर मेगापिक्सल के हिसाब से देखा जाए Redmi Note 11 Pro ये जो स्मार्टफोन है विनर रहने वाला है, क्योंकि स्मार्टफोन का जो प्राइमरी सेंसर रहने वाला है 108 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। और अगर Poco M4 Pro 4G smartphone आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 64 मेगापिक्सल।
उसी के साथ 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। और दोनों स्मार्टफोन का जो सेल्फी Camera रहने वाला है वो है 16 मेगापिक्सल। अगर आपको ज़्यादा मेगापिक्सल चाहिए तो आपको Redmi Note 11 Pro की तरफ जाना चाहिए। ऐसे भी मेगापिक्सल में काम नहीं होता यार, क्वालिटी में बिलीव करते हैं हम लोग। तो चलिए इसके बाद मैं बात करना चाहूँगा दोनों स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। दोनों स्मार्टफोन आता है फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ। Poco M4 Pro ये जो स्मार्टफोन आता है इनबॉक्स 33 वाट का एडाप्टर के साथ और Redmi Note 11 Pro ये जो स्मार्टफोन आता है 67 वाट का चार्जर के साथ, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा वाट का चार्जर प्रोवाइड कर रहा है Redmi Note 11 Pro। चलिए इसके बाद मैं बात करना चाहूँगा दोनों स्मार्टफोन की स्टोरेज के बारे में। Poco M4 Pro जो स्मार्टफोन आता है six G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ, उसी के साथ six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट और eight G B one twenty eight G वाला वेरिएंट रहने वाला है। और पर Redmi Note 11 Pro ये जो स्मार्टफोन आता है दो वेरिएंट स्टोरेज के साथ बेस वेरिएंट रहने वाला है six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट और eight G B one twenty eight G वाला variant. L P D D R four X RAM के साथ दोनों स्मार्टफोन आता है। और यहाँ पर जो स्टोरेज टाइप रहने वाला है दोनों स्मार्टफोन के अंदर U F S two point two storage type और दोनों स्मार्टफोन के अंदर रहने वाला है डुअल स्टीरियो स्पीकर और three point five M audio jack और एंड्रॉइड इलेवन के साथ दोनों स्मार्टफोन आता है। इसके बाद मैं बात करना चाहूँगा दोनों स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में। Redmi Note 11 Pro six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ आता है एटीन थाउजेंड रुपीज़ में। और यहाँ पर Poco M4 Pro का जो बेस वेरिएंट का प्राइस रखा है, क्योंकि six G B sixty four G वाला वेरिएंट का जो प्राइस रखा है वो है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ और six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट का जो प्राइस रखा है sixteen thousand four hundred ninety nine rupees. तो चलिए इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ, कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए। देखो यार दोनों स्मार्टफोन जो रहने वाला है फोर जी स्मार्टफोन, मुझे लगता है Redmi Note 11 Pro का जो प्राइस है थोड़ा सा ओवर प्राइस कर दिया है Redmi ने। इसका प्राइस और थोड़ा कम रखना चाहिए था, क्योंकि फिफ्टीन थाउजेंड या सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास में रखना चाहिए था, तो थोड़ा सा ओवर प्राइस में लॉन्च कर दिया। अगर देखा जाए Poco M4 Pro और Redmi Note 11 Pro के अंदर स्पेसिफिकेशन में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। Poco M4 Pro को थोड़ा सा मॉडिफाई करके Redmi Note 11 Pro का नाम दे दिया है। जैसे देखो इसका Display में तो यहाँ पर Poco M4 Pro में 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और यहाँ पर आपको मिल जाएगा 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। तो ऐसे छोटी मोटी मॉडिफाई कर दिया है। तो मुझे लगता है अगर आपको फोर जी स्मार्टफोन लेना है, अगर आपका बजट है बहुत ही टाइट, तो आपके लिए ये दोनों स्मार्टफोन से सबसे अच्छा जो स्मार्टफोन होने वाला है Poco M4 Pro। अगर आपका बजट थोड़ा सा हाई रहता है, आपको फोर जी स्मार्टफोन लेना है, तो आपके लिए Redmi Note 11 Pro ये जो स्मार्टफोन होने वाला है सबसे अच्छा है। ऐसे में यहाँ पर मेरे हिसाब से और ये दोनों स्मार्टफोन से सबसे अच्छा जो स्मार्टफोन होने वाला है Redmi Note 11 Pro, क्योंकि यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशन जो Poco M4 Pro से थोड़ा सा बेटर देखने को मिल जाएगा। अगर आपको फोर जी स्मार्टफोन लेना है, अगर आपका बजट है बहुत ही टाइट, तो मेरा मानो यार Poco M4 Pro four G smartphone इतना बुरा नहीं है और स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा होने वाला है। ऐसे भी इसका जो रिव्यू बहुत ही जल्द भी आने वाला है, मेरे पास एक फ़ोन है, मैं टेस्ट कर रहा हूँ और बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन है। तो आपको क्या लग रहा है कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आप परचेस करने के लिए सोच रहे हो, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.